पहला स्टॉक जो है हमारा वो है एल एन टी इन्फोटेक। अगर इसका हम लोग देखें कि ऑल टाइम हाई से कितना डाउन है, यहाँ पे अगर देख सकते हो तो ये ऑल टाइम हाई था इसका, वहाँ से अराउंड अराउंड अभी अभी 42% के अराउंड इसमें 42.52% के अराउंड इसमें डिप है अराउंड अराउंड। तो ये बाइंग की बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है अच्छे स्टॉक में। इसके अलावा इसके अगर मैं ग्राफ पे अगर आपको फोकस कराऊँ, उससे पहले एक बार हम लोग इसके एनालिसिस कर लेते हैं, फंडामेंटल्स देख लेते हैं। मार्केट कैप जो है कंपनी का वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ है। उसके अलावा अगर हम लोग इसके मेन जो वर्किंग है वो देखें तो यहाँ पे कंपनी का मेन फोकस जो है एप्लीकेशन डेवलपमेंट पे है, और एप्लीकेशन डेवलपमेंट का जो पूरा स्कोप है बहुत ही बड़ा है, क्योंकि जैसे देख रहे हो कि जैसे जैसे न्यू स्टार्टअप्स आ रहे हैं तो उसके उसके कारण वो न्यू न्यू ऐप्स डेवलप कर रहे हैं। तो यहाँ पे न्यू न्यू ऐप्स आ रहे हैं जिसमें बहुत सारे डिफरेंट टाइप से ऐप आजकल प्ले स्टोर में भी आ गए, तो इसलिए प्ले स्टोर में इस सेक्टर का जो पूरा डिमांड है बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहा है। टेस्टिंग में डिजिटल सॉल्यूशंस भी प्रोवाइड करती है कंपनी उसके अपने क्लाइंट्स को, तो this is a very good thing about this company. उसके अलावा अगर हम लोग उसके आर ओ ई पे देखें तो वो भी 28.5% है, वो भी अच्छा है, 15% से ऊपर होना चाहिए, मतलब कि अच्छा है स्टॉक। उसके अलावा आर ओ सी मतलब कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड वो है 35.7, तो वो भी एक अच्छा है। उसके अलावा अगर हम लोग इसकी करंट प्राइस पे देखें तो ये जो है four thousand three hundred thirty one rupees है। उसका जो ऑल टाइम हाई है वो है seven thousand five hundred ninety five. इसके अलावा अगर हम लोग एक बार स्टॉक के सेल्स पे देख लेते हैं, सेल्स ग्रोथ कितना है, तो ईयर ऑन ईयर अगर इसका सेल्स ग्रोथ देखें तो वो भी बहुत अच्छा है। अगर यहाँ पे देखो तो जैसे लास्ट दस साल में स्टॉक ने हर समय कुछ ना कुछ रेट से इंक्रीज़ हुआ है इसकी ग्रोथ, जैसे इस साल twenty six point six seven हो गया। उसके बाद अगर एक्सपेंसेस पे देखें तो एक्सपेंसेस भी इंक्रीज़ हुए हैं, और यहाँ पे अगर देखो तो यहाँ पे कंपनी कंपनी एक एक्सपेंशन में, मतलब क्योंकि उसके एम्प्लॉयज़ बढ़ रहे हैं यहाँ पे। उसके अलावा अगर हम लोग देखें मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट जो है वो डिक्रीज़ हुई है थोड़ी सी यहाँ पे। उसके अलावा अगर हम लोग इसी कंपाउंडिंग कैगर पे देखें तो लास्ट फाइव इयर्स ने फाइव इयर्स में इस कंपनी ने फोर्टी वन परसेंट का कैगर दिया है। इसके अलावा अगर हम लोग एक बार एफ आई एस पे देखें तो एफ आई एस ने बहुत सेलिंग करी है और डी I S ने काफ़ी ज़्यादा बाइंग करी है, तो यहाँ पे एक तरह से एवरेज हो गया और पब्लिक ने भी थोड़ी बहुत बाइंग कर रखी है इस स्टॉक में, क्योंकि ये स्टॉक काफ़ी डिप में है। तो एक बार हम लोग इसके टेक्निकल से देखें अगर तो ये स्टॉक की जो ऑल टाइम हाई है यहाँ पे है, और यहाँ पे स्टॉक अभी इस इस वाले पोजीशन में यहाँ पे है। तो मेरे हिसाब से स्टॉक अभी इस वाले रेंज में रहेगा कुछ दिनों के लिए। जैसे ये वाला जो रेंज है मैंने डिफाइन कर रखा है, ये वाला जो पूरा रेंज है इसमें स्टॉक कुछ दिनों के लिए रहने वाला है। उसके बाद फिर ये ऐसा ऐसा मूवमेंट करके ऐसा ऊपर जाएगा और फिर यहाँ से एक बार करेक्ट होके इस वाले इस वाले ये लोकल सपोर्ट है, ये वाला जो है नियरेस्ट लोकल सपोर्ट है, तो यहाँ से जाके एक बाउंस अप अप ट्रेंड में आ सकता है स्टॉक।
यहाँ से ये अप ट्रेंड में आ सकता है। अगर आपको बाइंग करनी है तो आप यहाँ पे थोड़ी बहुत बाइंग कर सकते हो इस वाले जोन में, बट मेरे हिसाब से थोड़ा वेट करो क्योंकि निफ्टी थोड़ा सा अभी और नीचे जाएगा तो ये वाला सपोर्ट जो है वो होल्ड नहीं, ये होल्ड नहीं कर पाएगा, तो यहाँ से थोड़ा सा नीचे जाके और थोड़ा सा करेक्ट हो जाएगा, तो उस टाइम पे थोड़ी बहुत बाइंग कर लेना। ये वाला जो पूरा जोन है इसमें बाइंग आप रेगुलरली कर सकते हो कि इसमें थोड़ी थोड़ी बाइंग करते रहो, एवरेज करते रहो स्टॉक को, क्योंकि स्टॉक मेरे हिसाब से बहुत जल्दी एक अपटर्न में अप ट्रेंड में आ जाएगा। तो this is all about L N T Infotech. अगर हम लोग अभी हम लोग हमारा नेक्स्ट स्टॉक जो है वो है इन्फो एज। तो हम लोग पहले इसका देख लेते हैं कि फंडामेंटल्स क्या हैं। तो ये कंपनी के अंडर हमें आते हैं नाइन नाइन्टी नाइन एकर्स जो एक रियल एस्टेट कंपनी है। उसके अलावा जीवन साथी डॉट कॉम भी आता है जो एक मैट्रिमोनियल कंपनी है, और शिक्षा डॉट कॉम भी आता है। तो कंपनी इंटरनेट के मामले में बहुत ही अच्छा पोर्टफोलियो मैनेज करके रखी हुई है। उसके अलावा मार्केट कैप पे जाए तो फोर्टी सेवन करोड़ का है इसका मार्केट, फोर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ का इसका मार्केट कैप है। उसके अलावा अगर प्रॉफिट्स पे फोकस करें तो अभी सेल्स जो है, सेल्स में रेगुलरली ग्रोथ है, बट एक बार दो हज़ार इक्कीस में इसके जो प्रॉफिट्स में है ग्रोथ नहीं हुई थी, माइनस माइनस फोर्टीन परसेंट का ग्रोथ हुआ है, मीन्स डिग्रोथ हुआ है। उसके अलावा अगर हम लोग उसके कंपाउंडिंग पे देखें तो कंपनी ने कंपाउंडिंग प्रॉफिट्स में कंपाउंडिंग करी हुई है, वो है one twenty five percent in last five years. और कैगर में भी कंपाउंडिंग है, मतलब कि कैगर भी इसका बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। लास्ट फाइव ईयर्स का जो कैगर है ईयर ऑन ईयर वो ट्वेंटी नाइन परसेंट है। उसके अलावा अगर हम लोग एक बार इसके F I S D I S के होल्डिंग्स पे देखें तो वो एफ I S की एफ I S ने काफ़ी सेलिंग कर रखी है इस वाले स्टॉक में। यहाँ पे देखें तो एक चीज़ तो यहाँ पे थर्टी सिक्स परसेंट का स्टेक था दो हज़ार इक्कीस में, उसके बाद दो हज़ार बाईस में थर्टी थ्री परसेंट पे हो गया, thirty three point nine nine percent पे हो गया, मतलब कि around around two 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 point three percent का डिक्रीज़ हुआ है। उसके बाद डी I S ने काफ़ी बाइंग करी है, बट इतनी ज़्यादा बाइंग भी नहीं करी कि एवरेज हो जाए, तो थोड़ी बहुत सेलिंग हुई है इसमें एफ I S की ज़्यादा। उसके अलावा पब्लिक ने थोड़ी बहुत बाइंग करी है, तो दो परसेंट की बाइंग पब्लिक, डेढ़ परसेंट की बाइंग पब्लिक ने भी कर रखी है। उसके अलावा अगर अभी कंपनी पे अगर लोग टेक्निकल्स पे फोकस करें तो कंपनी का स्टॉक अभी अपने एक सपोर्ट पे हुआ है। सपोर्ट इसने रिजेक्ट, यहाँ पे रिजेक्शन एक बार मिला था इसको सपोर्ट से, इस सपोर्ट से, बट मेरे हिसाब से यहाँ से एक अप ट्रेंड में आ जाएगा। ये वाला जो ट्रेंड है यहाँ से फॉलो होगा। यहाँ से अगर कंपनी को हम लोग ऐसे देखें तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म में व्यू इसका बहुत अच्छा है। तो उसके अलावा अगर हम लोग एक बार इसके देखें कि ये टॉप अपने टॉप से कितना लो है अभी, यहाँ पे देख सकते हो एक चीज़ कि ये अपने टॉप से अराउंड अराउंड फिफ्टी परसेंट के around fifty point six, fifty point six, fifty one percent के अराउंड ये अपने, ये स्टॉक जो है अपने ऑल टाइम हाई से डिक्रीज पे है। तो यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है इस स्टॉक को बाय करने का। और ये जो वाला, ये वाला जो पूरा जोन है जो मैंने मेंशन कर रखा है, तो ये वाले में अगर आपको बाइंग करनी है तो थोड़ी बहुत बाइंग इस वाले जोन में कर लेना, क्योंकि यहाँ से एक अप ट्रेंड में आ सकता है। और डिपेंड करता है, अगर निफ्टी यहाँ से रिजेक्ट हुआ तो ये अपने नेक्स्ट सपोर्ट जोन पे जाएगा। तो नेक्स्ट सपोर्ट जोन अभी मैंने बनाया नहीं है, बट जब कभी भी वो होता है तब मैं नेक्स्ट सपोर्ट जोन बना के अपडेट वीडियो बना दूंगा। तो चलते हैं फिर अपने नेक्स्ट स्टॉक पे। दोस्तों हमारा नेक्स्ट स्टॉक जो है वो है dixon technologies. हम लोग एक बार इसके यहाँ पे देख लेते हैं। उसके अलावा अगर इसका हम लोग पहले एक बार फंडामेंटल्स देख लें तो डिक्सन के कंपनी पूरी तरह से वेल बेस्ड कंपनी है। उसके बाद अलावा अगर हम लोग इसके मार्केट कैप पे देखें तो ट्वेंटी वन थाउज़ेंड करोड़ का इसका मार्केट कैप है। उसके बाद कंपनी ने अपना पोर्टफोलियो जो है प्रोडक्ट्स का वो बहुत ही डाइवर्सिफाई कर रखा है। जैसे customer electronics like LED TVs पे बहुत फोकसिंग है, उसके बाद होम अप्लाइंसेस पे फोकस्ड है, सीसीटीवी पे फोकस्ड है, मेडिकल इक्विपमेंट्स पे फोकस्ड है। तो company Dixon also provides the solution in reverse logistics, like मतलब कि जो रिफर्बिश्ड सर्विसेज होती हैं वो भी प्रोवाइड कराता है डिक्सन। और ऊपर से एक और चीज़ मिल, देखने को मिल रही है कि डिक्सन जो है वो इंडिया का largest biggest manufacturer of LED TVs in India है। इसके अलावा इसके अगर हम लोग क्वार्टर सेल्स पे देखें तो सेल्स जो है कंपनी की सेल्स में तो ग्रोथ है, यहाँ पे तो फोर्टी सेवन परसेंट का, twenty six sixty six percent का, फोर्टी सेवन परसेंट का, तो फाइव परसेंट का, तो कंपनी के सेल्स में तो ग्रोथ है। उसके अलावा अगर हम लोग इसके कैगर पे देखें तो लास्ट थ्री इयर्स में thirty nine ninety nine percent का इसने कैगर दिया है। उसके अलावा लास्ट फाइव इयर्स में इसके प्रॉफिट ग्रोथ जो है थर्टी टू परसेंट से ग्रोथ हुई है इसकी प्रॉफिट्स में। उसके अलावा एक बार हम लोग इसके एफ आई एस और डी I S की सेलिंग बाइंग सेलिंग्स पे देखें तो एफ I S ने अपनी सेल ऑफ की है होल्डिंग्स और डी I S ने थोड़ी बहुत बाइंग करी हुई है। तो इतना भी नहीं बाइंग करी डी I S ने, बट एफ I S ने सेलिंग थोड़ी ज़्यादा करी है। बट यहाँ पे एक चीज़ देखने को मिलेगी, पब्लिक ने बहुत बाइंग कर रखी है यहाँ पे, रिटेल इन्वेस्टर्स ने बहुत बाइंग कर रखी है यहाँ पे। उसके अलावा स्टॉक का अगर R O C R O E दोनों दोनों से अच्छे हैं, मतलब कि फिफ्टीन मेरे हिसाब से ट्वेंटी परसेंट से ऊपर होनी चाहिए, तो यहाँ पे अच्छी चीज़ है, तो दोनों में अच्छी चीज़ है। उसके अलावा अगर स्टॉक के ऑल टाइम हाई पे देखें तो स्टॉक का ऑल टाइम है कुछ यहाँ पे है, और यहाँ से स्टॉक अभी अराउंड अराउंड फोर्टी टू परसेंट के DISCOUNT पे मिल रहा है। तो यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है बाइंग की। ये वाला जो जोन मैंने डिस्कस कर रखा है, यहाँ पे ये वाला जोन अगर देखो तो ये सारे जोन में अगर बाइंग करनी है तो आप थोड़ी बहुत बाइंग कर सकते हो। ये थ्री एट टू नाइन से लेकर थ्री थ्री नाइन फोर तक का जो पूरा जोन है, इसमें अगर आपको थोड़ी बहुत बाइंग करनी है तो इस वाले जोन में आप बाइंग कर सकते हो। This is all about Dixon. अगर अब हम लोग अपने नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट स्टॉक जो है वो है कोफोर्ज। कोफोर्ज के एक बार पहले फंडामेंटल्स देख लेते हैं। तो फंडामेंटल्स में देखें तो यहाँ पे एक, ये एक IT company है। उसके अलावा ये देखें तो ये कंपनी के बहुत ही सारे सब्सिडरीज हैं, जैसे यहाँ पे यूएस, सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया, यूके सब जगह पे इसकी सब्सिडरीज हैं। उसके बाद इसके बड़े बड़े कस्टमर्स हैं like British Airlines, ING group, S E I investments, उसके बाद सीटा भी है इसका। जैसे मार्केट कैप पे देखें तो ट्वेंटी वन थाउजेंड करोड़ का है। उसके अलावा अगर हम लोग इसके R O E R O C पे फोकस करें तो आर ओ ई जो है वो ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर परसेंट है और इसका आर ओ सी ई जो है means return on capital employed is thirty two point six. बहुत ही अच्छी चीज़ है। यहाँ पे दोनों स्टॉक के ट्वेंटी फाइव से ऊपर परसेंट है, तो मेरे हिसाब से तो ट्वेंटी के ऊपर होना चाहिए, बट यहाँ पे ट्वेंटी फाइव के ऊपर है दोनों, तो ये बहुत अच्छी अच्छी चीज़ है आर ओ ई और R O C R O C E.
उसके बाद कंपनी के अगर यहाँ पे प्रोज पे देखें तो कंपनी के प्रोज ये हैं कि ये क्वार्टरली रिजल्ट अच्छे हैं, उसके बाद डिविडेंड पे आउट अच्छे हैं। कॉन्स पे देखें तो यहाँ पे प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो डिक्रीज़ हुई है यहाँ पे। इसके अलावा अगर इसके हम लोग प्रॉफिट्स पे देखें तो प्रॉफिट जो है कंपनी ने ईयर ऑन ईयर कुछ ना कुछ प्रॉफिट्स दिए हुए हैं, अच्छे अच्छे प्रॉफिट्स हैं। लगे अगर ऑन एन एवरेज लेके जाओ तो ट्वेंटी परसेंट का ऑन एन एवरेज प्रॉफिट होगा ही होगा इसमें। उसके अलावा अगर हम लोग इसके एक बार कैगर पे फोकस करें तो इसका लास्ट फाइव ईयर्स का जो कैगर है वो फोर्टी फोर परसेंट का है और लास्ट फाइव ईयर्स का जो प्रॉफिट ग्रोथ है ग्रोथ है वो ट्वेंटी परसेंट है। उसके अलावा एक बार हम लोग इसके F I S D I S की होल्डिंग्स पे देखें तो एफ एफ I S ने तो इसमें होल्डिंग्स इंक्रीज़ करी। यहाँ पे बहुत ही अच्छी चीज़ देखने को मिल रही है कि एफ I S ने अपनी होल्डिंग्स इस स्टॉक में इंक्रीज़ करी है। एक इकलौता स्टॉक होगा जो I T sector में जिसमें एफ I S ने अपनी होल्डिंग्स को इंक्रीज़ करा हुआ है उस और डी I S ने भी अपनी होल्डिंग्स को इसमें इंक्रीज़ करा हुआ है। मीन्स ये बहुत अच्छी चीज़ है इस स्टॉक के लिए। तो यहाँ से एक स्टॉक अपने एक अप ट्रेंड में स्टार्ट हो सकता है कि बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। और पब्लिक ने भी होल्डिंग्स इंक्रीज़ करी है और प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग्स को डिक्रीज़ किया है काफ़ी ज़्यादा, नाइन परसेंट तक का होल्डिंग उन्होंने छोड़ दिया है अपना इस स्टॉक में। इसी कारण यहाँ पे एफ I S D I S में होल्डिंग ज़्यादा बढ़ गई है। तो यहाँ पे एक बार स्टॉक के अगर हम लोग टेक्निकल्स पे फोकस करें तो स्टॉक अभी अपने एक रेजिस्टेंस पे है। ये वाला जो पूरा ये वाला जो पूरा जोन है ये एक सपोर्ट जोन है स्टॉक के लिए। यहाँ से एक अप ट्रेंड आ सकता है। अगर निफ्टी ने सपोर्ट दिया तो यहाँ से एक अप ट्रेंड आ जाएगा और यहाँ तक का एक सपोर्ट लेगा और यहाँ पे जाके एक बाउंस बैक आएगा और फिर यहाँ से एक अप ट्रेंड में वापस स्टार्ट कर सकता है। यहाँ पे आके सपोर्ट एक और बनाएगा, यहाँ पे एक बार सपोर्ट बनेगा और यहाँ पे एक बार सपोर्ट बनाएगा और फिर जाके वहाँ से ये अप ट्रेंड में स्टार्ट हो सकता है। So this is all about Coforge. Let's move into our next stock. So our next stock is L and T technical technology services यहाँ लिमिटेड। यहाँ पे अगर हम लोग एक चीज़ पे फोकस करें तो company mostly research and development पे फोकस्ड है कंपनी। उसके अलावा अगर हम लोग ये बहुत ही अच्छी चीज़ पे फोकस करें तो एल टी टी एस जो है वो उसका कस्टमर बेस जो है sixty nine companies from the Fortune five hundred companies, मतलब कि वर्ल्ड की टॉप 500 कंपनीज जो हैं उसमें से 69 कंपनीज इनके कस्टमर्स हैं और 53 of the world's top E R D मतलब कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट कंपनीज जो हैं वो इनके कस्टमर्स हैं। तो ये बहुत अच्छा स्कोप है कंपनी का लार्ज स्केल में, इंडिया में और ऑल ओवर वर्ल्ड में। उसके अलावा एक बार लार्ज का इसका इसके मार्केट कैप पे देखें तो थर्टी सिक्स थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है इसका। उसके अलावा प्रोज पे देखें तो कंपनी डेट फ्री है, ऊपर से कंपनी ने आर ओ ई जो एक बार आर ओ ई पे फोकस करें तो ट्वेंटी फाइव परसेंट वो भी अच्छा है। उसके बाद आर ओ सी पे, आर ओ सी पे देखें तो वो भी थर्टी थ्री पॉइंट फोर है, तो बहुत ही अच्छी चीज़ है ये फॉर लार्ज कैप कंपनी। तो उसके अलावा अगर हम लोग इसके कैगर पे देखें तो लास्ट फाइव ईयर्स का जो कैगर है वो थर्टी सिक्स परसेंट का है। लास्ट फाइव ईयर्स का जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो एटीन परसेंट है। यहाँ पे अगर हम लोग एक बार प्रॉफिट्स पे देखें, प्रॉफिट्स, हाँ यहाँ पे है प्रॉफिट्स। अगर सेल्स पे देखें, सबसे पहले सेल्स पे लेके सेल्स ग्रोथ जो है वो ईयर ऑन ईयर सिर्फ 2021 में माइनस थ्री परसेंट का एक ग्रोथ हुआ है। उसके अलावा अगर 2022 में देखें या फिर और नेक्स्ट सारे ईयर्स में देखें तो ऑन एन एवरेज इस कंपनी ने ट्वेंटी परसेंट का एक सेल्स ग्रोथ किया ही किया है।
इसके अलावा अगर एफ़ आई एफ़ आई एस और डी I S की होल्डिंग्स पे फोकस करें तो यहाँ पे एफ़ आई एस ने थोड़ी सेलिंग कर रखी है, काफ़ी सेलिंग कर रखी है और डी I S ने इतनी सेलिंग करी नहीं है, थोड़ी बहुत सेलिंग करी हुई है। बट यहाँ पे पब्लिक ने बहुत ही ज़्यादा बाइंग कर रखी है। इसके अलावा अगर कंपनी के टेक्निकल्स पे फोकस करें तो कंपनी का स्टॉक अभी यहाँ पे है तो यहाँ पे एक मिनट। तो कंपनी का स्टॉक अभी यहाँ पे है, अपने बहुत ही अच्छे खासे ये वाला जो जोन है पूरा, ये वाला जोन यहाँ पे देखो तो ये वाला जोन पूरा अपना एक अच्छा खासा ये है सपोर्ट है। ये वाला सपोर्ट अगर टूट गया तो कंपनी काफ़ी ज़्यादा डाउन चली जाएगी। यहाँ पे ये वाला जो जोन हो जाएगा, फिर नेक्स्ट सपोर्ट जो कंपनी के पास रहेगा वो ये वाला जोन रहेगा। ये वाला पूरा जोन जो है, ये वाला कंपनी के पास एक सपोर्ट रहेगा, नेक्स्ट सपोर्ट जो रहेगा। तो मेरे हिसाब से भी कंपनी यहाँ से फॉल नहीं होनी चाहिए। और ये वाले सपोर्ट पे फिर आपको अगर बाइंग करनी है तो इस वाले जोन में थोड़ी बहुत बाइंग कर सकते हैं अभी जो जिस जोन में है, उसके बाद फिर आप नेक्स्ट जोन पे फोकस कर सकते हैं। कंपनी अपने ऑल टाइम हाई से अराउंड अराउंड अभी फोर्टी वन परसेंट के डाउन में है, तो यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है स्टॉक में घुसने के लिए।